बगवान बुद्ध की अठी अस्थियां या रिलिक्स देखने के लिए आप बुद्ध पूर्णमा के दिन या किसी बिन राश्ट्य संग्रहले आईए राश्टे संग्राले आने के लिए आपको metro station राजी चौक से underground metro लें और उद्ध्योग भवन के metro station के gate number 2 से बाहर निकलें gate number 2 से बाहर निकलकर मौलाना आजाद रोट पर आप चलें सबसे पहले उद्ध्योग भवन पड़ेगा उसके बाद उद्योग भवन से आगे की जो building है वो निर्मार भवन है निर्मार भवन के passes को आजब आप पास करेंगे तो तीसijo building आएगी सरकाई दफ्तर हो है विदेश मंत्राले विदेश मंत्राले के कौने पर जाकर आप सामने देखेंगे तो जनपत रोड आएगा जनपत रोड को क्रॉस करेंगे तो सामने बिलकुल National Museum राष्टिय संग्राले का गेट आपको दिखाई देगा इस राष्टिय संग्राले के गेट में इन गेट से आप चेकिंग कराने के बाद अंदर पहुँच जाएए अंदर पहुँच कर लेफ्ट हैंड में आप देखेंगे कि समराट असोक के समरट असोक के जो पत्थर सिलाए हैं पत्थर की किताबे हैं जिनमें असोक लीपी पर वहाँ बहुत कुछ बुद्ध और बुद्ध की सपहता और बुद्ध की कलचर के वारे में लिखा हुआ है वो आपको समराट असोक की राजाग्याओं के वारे में इंग्लिस और हिंदी में आपको जानकारी मिलेगी राष्टे संग्रालेUNG में जब आप एंटर करेंगे तो आपके मुख्य गेट के दौनों तरफ आपको बहुत सारी सिल्प लाएं मिलेंगी, मुख्या गेट से जब आप इसमें एंटर करेंगे तो आपकी एक और सिकाउटी चेक होगा, फिर सामने काउटर से आप 20 रुपे का टिकेट ले ले, इस्टुडेंट्स के लिए, छात्रों के लिए 20 रुपे का टिकेट फिरी है, किसी भी दिनाए सौम बार को छोड़ कर, बुद्ध पूर्व मनाने के लिए 9 बजे पहुंच जाएं, जब आप वहां से गैल्दी मेंटर करेंगे, तो आपको हजारों आर्टिकल, हजारों चीजें, हडबबा सब्वैता कालीन, राकिगड कालीन, या जो मून लिवासियों के अफसेस हैं, वो सारे के सारे यहां मिलेंगे, पूरी बिल्डिंग अफसेसों से, रिलिक्स से भरी पड़ी है, और बुद्ध का तो जगे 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 आपको हजारों आर्टिकल, पूरे देश के यहां पे दिखाई देंगे, जब आप 3-4 हॉल पार्क कर लेंगे, तो एक सामने रेलिंग आएगी, और रेलिंग से जैसे ही आप एंटर करेंगे, तो सामने आपको एक बहुत सुन्दर गोर्डन कैस्केट दिखाई देगा, उस कैस्केट में भगवान बुद्ध की, भगनवान बुद्ध की 22 हड्डियां या 22 अस्थियां या 22 बोंस रखी ह जा सकती है, मगर बुद्ध पूर्ण में वाले खास दिन, यहां बहुत सारे भिच्चु भी आते हैं, और ऑडिटोरियम में एक काईग्रम भी होता है, पिपरवा एक जगे थी, जो कपिल वस्तु के नाम से जानी जाती है, पिपरवा बिद्ध पूर की एक स्टेट के WC Pepe English थे और उनको बहुत जादा शौक था, वो अपनी स्टेट को आगे बढ़ाने के लिए जंगल साफ कराय करते थे, जंगल साफ कराने के तोरान उन्होंने देखा कि एक इंटो का बहुत बढ़ा इस्तूप बना हुआ है, उस इस्तूप को देखे उन्हें जिग्यासा ह पत्थर का एक बॉक्स है और उस बॉक्स के अंदर चार कंटेनर रखे हुए है, चार कैस्केट या चार मंजुसा या डिबियां रखी हुई है, जो सेल खड़ी पत्थर की बनी हुई है, उनमें से एक जो डिबि थी या एक कैस्केट था, उसके अंदर उन्हों देखा कि जाज करने से पता चला कि यह असोक लिपी है और इस पे लिखा हुआ है कि इसमें भगवान बुद्ध की offerings यानि गिफ्ट और अस्थियों रखी गई हैं जो उनके साक्य बहन भाईयों के द्वारा रखी गई हैं यहां सेक्रो प्रिकार की चीजें प्राप्त हुई जिनमें गोल्ड, सिल्वर, कौपर, तावा, चांदी, सोना, मुंगा, मोती और खास्त और से दो चिन्ने मिलें जिसमें एक स्वास्तिक का था जो चार आरे सत्य का था और एक सिंग का था शेर का था यह सोने के पत्ति के तर ऐसे भारतिया लोगों का मून निवासी है, जो बुद्ध के चार आरे सक्तों का सध्धान्द का बताता है, बुद्ध की अस्तियां वहां बहुत शांदार तरीके से रखी हुई है, क्योंकि थाइलेंड के राजा ना इनको कैस्केट में दिया था, बुद्ध पुड मा कि दिन नौ बजे मेटो टेके या अपनी गाली से आए तो यहां पार्किंग की सुविदा है, यहां बच्चों के साथ परबार के साथ आए और यहां बुद्ध की अस्तियों को देखके उनसे पिढ़ना परात कीजिए, फर साल दर साल यहां हजार लोग आ रहे हैं, पांच मई 2015 को जो स्टेट मिनिस्टर माननेवार रिजू जी है, उन्होंने कहा था कि जो प्रिग्मेंट्स हैं, बोन्स के जो टुकड़े हैं बुद्ध के, इनको नैशनल मुजियम से हटा कर किसी स्टूप में रखा जाए ताकि इसको हजार लोग को दर्सन हो सके, अब वो समय आ बुद्ध पुर्ण वाले दिन या किसी दिन खास तौर से आप आएं और भगवान बुद्ध की अस्तियों का दर्सन लाब लें और भगवान बुद्ध की अस्तियों से पेड़ना पाते हुए, इनसे घंड करें, विपसी लोग तो इनसे खास तौर से तरंगे भी महसूस क झाल झाल